जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम एक पूरी केस स्टडी करने वाले हैं और केस स्टडी का डेटा हम ऑनलाइन डेटाबेस से उठाएंगे, उसको समझेंगे, उसको समझ के हम फिर एक प्री प्रोसेसिंग से स्टार्ट करेंगे एंड एट द एंड हम Machine Learning मॉडल्स को ट्रेन करेंगे। ट्रेन करने के बाद हम उनकी हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग भी करेंगे एंड बेस्ट मॉडल को सिलेक्ट भी करेंगे और हम सेंस बनाएंगे चीज़ों को माइंड में रखते हुए को किस तरीके से कौन सा मॉडल यूज़ होगा और क्या हम करने वाले हैं। और ये वाला टास्क रिग्रेशन का भी हो सकता है और क्लासिफिकेशन का भी हो सकता है बेस्ड ऑन द डेटा। हम डेटा को पहले सर्च करेंगे और उस डेटा पे काम करेंगे and then we will see okay ये वाला टास्क अच्छा होगा या बुरा होगा, it depends on the data set. और बिलीव मी, मैंने कोई नोटबुक नहीं बनाई, मैं बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहा हूँ ताकि आप मेरे साथ साथ इस पूरे के पूरे लेक्चर को एंजॉय भी कर सकें और चीज़ों को समझ भी सकें। सो मैं यहाँ पे अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर करता हूँ पहले। ये जनाबे वाला मेरी स्क्रीन आपके साथ शेयर हो चुकी है। ये हमारी गिटहब की रेपोजिटरी है जो आपको भी नज़र आती है और इस गिटहब की रेपोजिटरी के अंदर ये प्रोजेक्ट्स में हम जाएंगे, ठीक है। और ये पहला जो प्रोजेक्ट है हार्ट डिजीज डेटा सेट के ऊपर हम काम करने वाले हैं। ये डेटा का लिंक जो है ये भी मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ and then we will see कि ये किस तरीके से हमारे पास ये डेटा जो है वो काम करता है। मैं यहाँ से इस डेटा का जो लिंक है वो आपको प्रोवाइड करता हूँ, just give me one second and then we will see कि ये हमारे पास किस तरीके से काम करेगा। और आपके पास ऑलरेडी ये नोटबुक का जो प्रोजेक्ट्स का सिलसिला है ये स्टार्ट हो चुका है। आप देखेंगे कि जब भी हम कोई भी प्रोजेक्ट करेंगे तो हम यहाँ पे इसे अपलोड करते जाएंगे। आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर अभी आपने ज्वाइन किया तो please do one favour for me, और वो फेवर ये है कि अगर आप लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को दबा देंगे, it will help me a lot to grow. जिससे फ़ायदा क्या होगा यार, असल में हम सब मिल के इस पे काम कर लेंगे एंड एट द एंड आपको पता है कि जब ज़्यादा कम्युनिटी होती है तो हम अच्छे तरीके से काम करते हैं, जब कम कम्युनिटी होती है तो फिर डिफरेंट वे में हमारे से काम होता है। But on the other side let me share the screen with the data set, just give me one second. And यहाँ से ओके, मैं यहाँ पे गूगल को ओपन करता हूँ, आपके सामने स्क्रीन पे गूगल को ले आता हूँ। ये हमारे पास गूगल है जनाब, और यहाँ पे मैं लिखने वाला हूँ UCI heart disease data set, ठीक है। ये डेटा सेट मैंने आपको पहले भी दिया था, केगल के ऊपर ये डेटा सेट पड़ा हुआ है, आपने केगल से लेना है वहाँ से भी ले सकते हैं, otherwise UCI machine learning repository ये एक बहुत बड़ा डेटाबेस है जहाँ पे सारे के सारे डेटा सेट्स जो हैं वो ईजिली अवेलेबल होते हैं। मैं इसी पे जाता हूँ और यहीं से हम डेटा सेट जो है उसे लोड करते हैं और यहीं से इस डेटा सेट के ऊपर हम फिर काम स्टार्ट करेंगे, राइट जी। UCI machine learning का डेटा जो हमारे पास है, सो जस्ट वन सेकेंड, ताकि जो हमारे पास यहाँ पे काम है वो अच्छे से हम कर सकें।
ओके, सो ये यहाँ पे हार्ट डिजीज़ का डेटा आपके पास यहाँ पे आ गया है, ठीक है। फोर डेटाबेसेस हैं, Cleveland, Hungary, Switzerland and V A Long Beach. यहाँ पे इस डेटा सेट के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मौजूद है। ये आपके वेरिएबल के नेम्स हैं, टाइप है, रोल है और वेरिएबल का नाम है, डेमोग्राफिक दी हुई है, डिस्क्रिप्शन दी हुई है, यूनिट्स दिए हुए हैं, मिसिंग वैल्यूज़ अगर किसी के अंदर है वो भी दी हुई हैं। And then you can have a look on the on whole data set के आपके पास डेटा सेट के अंदर कौन कौन सा एल्गोरिथम कैसे काम करता है, यानी कि बेस लाइन मॉडल परफॉर्मेंस ये आपके पास, प्रिसीजन ये है, एक्यूरेसी ये है, और आपके पास कुछ इस तरीके से ये डेटा सेट जो है मौजूद है। बाय द वे मैं यहाँ से अगर इसको डाउनलोड करने की कोशिश करूँ, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये मेरे पास डाउनलोड के फोल्डर के अंदर ये डेटा सेट आ जाएगा। Then we will explore this data set, और डेटा सेट को एक्सप्लोर करने के बाद हम इस पर फिर काम स्टार्ट अपना कर देंगे। इसका लिंक जो है मैं आपको देने वाला हूँ, चैट के अंदर ही आपको लिंक मिल जाएगा। और ये चैट के अंदर मैंने अभी लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया। This was first data set जो मैंने अभी डाउनलोड किया है। एंड देन हमारे पास, मैं बैक पे जाता हूँ और यहाँ पे सेम डेटा सेट हमारे पास केगल में भी मौजूद है। अगर मैं इसको राइट क्लिक करके ओपन करूँ तो ये मेरे पास सेम डेटा सेट आ चुका है। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो ये डेटा सेट हमारे पास केगल वाला यहाँ पे आ जाएगा within a second, within a minute, या आप कह सकते हैं कि हमारे पास ये डेटा सेट जो है वो ईजिली अवेलेबल हो जाएगा। जैसे ये हमारे पास डेटा सेट आता है, then we will start working on this data set in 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 a way कि हमारे पास सारे के सारे डेटा सेट जो है वो डाउनलोड भी हो और हम इस पर काम भी कर सकें। अगर आप गौर करें तो यहाँ पे ये वाला डेटा सेट मौजूद है, ठीक है, और ये डेटा सेट आपके पास काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जो है वो लेके आपको बताता है। ये आपके पास पूरी की पूरी डेटा सेट की इन्फॉर्मेशन है। Hungarian university, university hospital Zurich, Basel और लॉन्ग बीच, क्लेवलैंड, यहाँ पे ये इतने जो इंस्टीट्यूट है इन्होंने ये डेटा सेट कलेक्ट किया है। और ये मेडिकल एप्लीकेशन का डेटा सेट है, हार्ट डिजीज़ का डेटा सेट है। अगर आप गौर करें तो आप डायरेक्टली इसे यहाँ से भी वर्जन सिक्स इसका यहाँ पे अपडेटेड है, आप इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं फ्रॉम हेयर। आप केगल पे यहाँ पे जाएंगे और यहाँ से इसको डेटा सेट को डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे। तो हमारे पास हार्ट डिजीज़ एंड आर्काइव ये दो डेटा सेट हमारे पास आ गए, एक हमने डाउनलोड किया यहाँ से और एक डाउनलोड किया यहाँ से। तो मैं दोनों डेटा सेट जो है वो आपको उनके लिंक मैंने प्रोवाइड कर दिए हैं, आप इन दोनों डेटा सेट्स को देख सकते हैं। अच्छा, डिस्क्रिप्शन में अगर लिंक नहीं है तो मैंने गूगल में क्या लिखा है, अगर आप गौर करें UCI heart disease data set, तो पहला लिंक आपके पास ये आएगा, सेकंड ये आएगा। अब यहीं पे मैं आपको UCI machine learning repository के बारे में इंट्रोडक्शन आपको दे देता हूँ। ये एक ऐसी रेपोजिटरी है जहाँ पे बेबहा डेटा सेट्स मौजूद हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए। आयरस से लेके सारे के सारे जो डेटा सेट है आपके पास मौजूद हैं, आप अपना डेटा सेट भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं और लोगों का डेटा सेट जो है उसको देख भी सकते हैं। So it's totally up to you कि आप इसको किस तरीके से यूटिलाइज करते हैं, but I would I would recommend कि जब आप इस डेटा सेट को यहाँ पे देखें तो आपके पास डिफरेंट किस्म के डेटा सेट यहाँ पे मौजूद हैं, आप किसी को भी उठा के उस पर काम कर सकते हैं। लेकिन व्यू डेटा सेट पे जैसे आप क्लिक करेंगे या आप यहाँ पे सर्च डेटा सेट पे जाएंगे, then you can actually, actually find a lot of data set. For example ये ब्रेस्ट कैंसर का डेटा है, ठीक है, चेस्ट का डेटा है, फिर आपके पास, अ, क्रेडिट अप्रूवल का डेटा है। अगर आप कंप्यूटर हार्डवेयर के डेटा साइंटिस्ट बनना चाहते हैं तो then you can click on that. आप कवर टाइप के देखना चाहते हैं, डर्मेटोलॉजी का डेटा है, डायबिटीज़ का डेटा है, और इस तरह के काफ़ी ज़्यादा डेटा सेट यहाँ पे मौजूद हैं। आपने सिर्फ क्लिक करना है और उस कैटेगरी में जाके उस डेटा सेट को ले लेना है। ये लंग कैंसर का डेटा भी है। तो आपके पोर्टफोलियो के लिए अगर आपने कभी भी काम करना है तो यूसीआई machine learning रेपोजिटरी के ऊपर आप जाएं, इस तरीके से सर्च करें डेटा सेट को। डेटा सेट को सर्च करने के बाद यहाँ से आप डेटा सेट को डाउनलोड कर सकते हैं। And then you can also you know find a lot of things जो लोगों ने डिफरेंट किस्म के एल्गोरिथम्स यहाँ पे ट्रेन किए हैं। एक्सजी बूस्ट हो गया, support vector machine, random forest, neural network and logistic regression, ये पांच किस्म के, पांच किस्म के एल्गोरिथम है और ये प्रिसीजन इनकी और ये एक्यूरेसी। तो दो मैट्रिक्स की बेस पे इन्होंने ऑलरेडी इस डेटा सेट पे जो काम करके आपको बताया। और अगर आप गौर करें जो पेपर्स के अंदर लोग डेटा सेट यूज़ करते हैं, जो रिसर्च पेपर पब्लिश करते हैं, you can also use the same data set, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप गौर करें आपके पास कितने डेटा सेट मौजूद हैं, चार किस्म के, सॉरी आपके पास चार पेपर्स यहाँ पे लिखे हुए हैं। बट अगर मैं यहाँ पे हंड्रेड पेपर्स को शो करवाऊँ so it would be around twenty paper जो यहाँ पे इस डेटा सेट को यूज़ करके आपके पास, अ, डेटा सेट को लेके आ रहे हैं। By the way this is how you can actually find a data set और उस पर आप काम कर सकते हैं। अब क्योंकि मेरे पास डाउनलोड्स में डेटा सेट है, मैं डाउनलोड से डेटा सेट उठाऊंगा और Heart Disease का ये जो मेरा प्रोजेक्ट है इसके ऊपर मैं ले आऊँगा। ये मैंने एक नया फोल्डर बनाया Heart Disease prediction का प्रोजेक्ट्स के अंदर ही, और ये मेरी नोटबुक है जिसको मैंने ऑलरेडी बनाया। मैं इसको रिमूव करता हूँ ताकि मैं दोबारा से बना लूँ। और ये Heart Disease का डेटा जो मेरे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है, I can work on that one as well. Otherwise मैं अपने डाउनलोड से डेटा को यहाँ पे लेके आता हूँ और इसी फोल्डर के अंदर उसको पेस्ट करता हूँ and then you can have a look कि ये डेटा सेट हमारे पास किस तरीके से काम करता है। Just give me one second, क्योंकि प्रोजेक्ट्स के अंदर जब मैं डेटा लेके आऊँगा then you will have a look over there. And ये हो गया जी आर्काइव, आपके पास यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। और ये चेक करें आपके पास आर्काइव थ्री का भी आ गया और Heart Disease जिप भी आ गया। जो Heart Disease जिप है ये यूसीआई का डेटा है। मैंने इसको अनजिप किया तो ये मेरे पास डिफरेंट किस्म के डेटा सेट, वार्निंग्स और डेटा सेट की डिफरेंट किस्म की हमारे पास जो है वो, अ, डेटाबेसेस जो हैं वो डिफरेंट तरीके से ओपन हुए हैं। मैं अगर इसको ओपन करके देखूं तो ये मेरे पास डिफरेंट किस्म की फाइल्स यहाँ पे मौजूद हैं। अब इस तरह की फाइल्स को ओपन करने के लिए और आपको समझने के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो रिक्वायर्ड होती हैं। So the second thing which I can assure कि अगर आप आर्काइव को ओपन करेंगे ना, then you will find this data set, ठीक है, जो यहाँ पे मौजूद है। तो मैंने आर्काइव को ओपन किया, यानी कि केगल वाला जो लिंक मैंने आपको दिया है आप उसे ओपन करें तो आपके पास ये वाला डेटा सेट ओपन हो जाएगा। और अगर आप गौर करें ना तो ये दोनों डेटा सेट तकरीबन सेम ही, यस सेम ही हैं। तो मैं जो है अपना यहाँ से इसको रिमूव कर देता हूँ, मेरे पास एक डेटा सेट रह गया, यानी कि जो केगल का डेटा सेट है we are going to use that one, यानी कि this one data set we are going to use. अब इसका लिंक जो है मैं आपको प्रोवाइड कर देता हूँ अगेन, यहाँ पे the link has been provided और इसको मैं कोशिश करता हूँ यार, एक तो ना जब बंदा लाइव जाता है ना तो यहाँ पे जहाँ पे तीन डॉट आ रहे होते हैं ना वहाँ पे ये उठा के मुझे हार्ट का रिएक्शन दे रहे हैं। अभी कोई बंदा मैसेज करेगा then I can I can pin that message. Okay, so ये डेटा आपके पास पिन हो जाएगा, बल्कि इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर भी आपको प्रोवाइड कर देता हूँ ताकि आपके पास ये लिंक पहुँच जाए। आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सबसे पहले आप इस डेटा सेट को जो है वो डाउनलोड कर लें, राइट जी। Data set used in this data set used in this lecture, ये मैंने अपलोड कर दिया, डिस्क्रिप्शन के अंदर भी इसका लिंक मौजूद है, मैंने सेव कर दिया। आप रिफ्रेश करें पेज को तो आपको डेटा सेट का लिंक जो है वहाँ पे मिल जाएगा, राइट जी। ओके, सो, uh, अब आपके पास डेटा सेट आ चुका है, राइट। डेटा सेट आने के बाद आपने अगला काम क्या करना है, सबसे पहले तो डेटा सेट का मेटा डेटा देखना है। मेटा डेटा क्या कहता है कि ये एक multivariate type of data set है, which means providing और involving a variety of things. मैं क्या करूंगा, मैंने यहां से इस डेटा सेट को देखते हुए मैं ऐसे शिफ्ट टैब यूज करूंगा और मैं यहां से कॉन्टैक्ट्स उठा उठा के ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं डेटा कार्ड की जो इन्फॉर्मेशन है I am going to write down in my notebook. उसका फ़ायदा क्या है कि जो बंदे सिर्फ नोटबुक को देखेंगे उनको सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो पता चल जाएंगी। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे अपनी एक नोटबुक बनाता हूँ और इसको मैं बोल देता हूँ से for example heart disease project dot I P Y N B और solely we are going to work on this project by our own. कोई भी इसमें आ, हम किसी से कॉपी नहीं करेंगे, कोड अगर करेंगे तो सिर्फ आइडिया कॉपी कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं, राइट जी। तो मैंने जो डेटा सेट का लिंक है अभी मैं कोशिश करता हूँ इसको पिन करने की भी, मेरे पास क्यों नहीं पिन की ऑप्शन आ रही है अब, don't know why, but खैर तो हम्म, चलें कोई बात नहीं। सो, मैं यहाँ पे इस प्रोजेक्ट का कोई नाम देता हूँ, से फॉर एग्जांपल इस प्रोजेक्ट का टाइटल जो है, टाइटल, टाइटल इसका है जी heart disease prediction, heart disease prediction, ठीक है। और जनाब ऑथर का नाम, ऑथर डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, ठीक है, बल्कि डॉक्टर एम अम्मार तुफैल या मोहम्मद अम्मार तुफैल डायरेक्ट भी लिखना हो तो इट्स फाइन। मैं यहाँ पे हाइपर लिंक दूंगा अपने किसी भी एक रेपोजिटरी का। से for example I am going to put the hyperlink of my Kaggle account, ताकि जो लोग इस चीज़ को देख रहे हैं they can actually view my Kaggle account as well, या गिटहब रेपोजिटरी, या मैं रिसर्च गेट का दे सकता हूँ, या फेसबुक का दे सकता हूँ, या codanics का दे सकता हूँ, it's it's totally up to me, right जी। सो मैं यहाँ पे जाता हूँ अपनी प्रोफाइल के ऊपर, ये जनाब मैंने केगल का अपना जो लिंक है उसे कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, राइट। अब यहाँ पे मैं डेट भी लिखूंगा, आज है जी हमारे पास fourth of January zero four zero one two two twenty twenty four, ठीक है। ये हो गया हमारे पास, बल्कि इसको मैं फोर जैन लिख देता हूँ ताकि मेरे पास और भी क्लियर रहे, राइट जी। अच्छा, यहाँ पे आप ट्रिपल या डबल भी कोटेशन मार्क लगा सकते हैं because sometimes people do that, लेकिन मुझे ये चीज़ पसंद नहीं है। I usually use the quotation marks, और कोटेशन मार्क्स क्या कहते हैं, quotation marks gives you a kind of colour inside, ठीक है। तो जब मैं इसको फाइनलाइज करूंगा then you can have a look. So data set का लिंक जो है मैं यहीं से उठा के दे दूंगा, मुझे ऑलरेडी इसने डेटा सेट का लिंक दे दिया, but I will put my own link here. ये मैं डेटा सेट यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, data set, and then we can have a look. और इसके बाद हम देखेंगे हमने और क्या चीज़ें ऐड करनी है। तो ये जैसे मैंने ऐड किया है, you will find the hyperlinks there, और इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास डिफरेंट किस्म की मेरी केगल की नोटबुक्स वगैरह ओपन हो जाएंगे। एज you ऑलरेडी नो कि हमारे पास जब मैं इसको कंट्रोल एंटर करता हूँ ना, तो मेरे पास यहाँ पे अगर आप गौर करें, इसको मैं ए बी सी में रखता हूँ, तो यहाँ पे एक ही लाइन में सब कुछ आ रहा है। So I need to put either this backward slash और एंटर। तो मुझे बैकवर्ड स्लैश थोड़ी सी ज़्यादा पसंद है because feels like a programmer, ठीक है। सो ये आपके पास जनाब तीन चीज़ें आ गई, author, date and data set. अच्छा, तीन चीज़ें आ गई। अब हमने क्या करना है, अब हमने बेसिकली डेटा सेट का जो काम है वो हमने यहाँ पे अपलोड करना है। से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से अबाउट डेटा सेट से लेके, कॉन्टेक्स्ट से लेके, कॉलम से लेके, क्रिएटर से लेके, रेलेवेंट पेपर से लेके एट द एंड यहाँ तक सारी की सारी चीज़ों को कॉपी करता हूँ। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे अपनी नोटबुक के अंदर आता हूँ। नोटबुक के अंदर आने के बाद मैं यहाँ पे इसके अंदर एक मार्कडाउन का सेल डालता हूँ। इसको मैं बोलता हूँ जनाब मेटा डेटा या इंफॉर्मेशन अबाउट डेटा इसे बोलते हैं, और यहाँ पे मैं सब कुछ पेस्ट कर देता हूँ। I know it feels awkward, लेकिन अबाउट द डेटा सेट जो हमने बोला है वो हमने ऑलरेडी वहाँ पे भी बता दिए। सो मेटा डेटा, और मैं इसको इकट्ठा कर देता हूँ। अब आप देखिएगा इन्फॉर्मेशन मैं एक ही जगह पे कैसे लेके आ रहा हूँ। क्यों? क्योंकि जब इस नोटबुक को कुछ ऐसे लोग पढ़ेंगे जिनको पता ही नहीं होगा कि क्या चीज़ है, नोटबुक क्यों है, उनको यहाँ से समझ आ जाएगी। सो अब मेरी थर्ड लेवल हेडिंग यहाँ पे चल रही है, this is multivariate so on so forth. यहाँ पे कंटेंट आ गया और कंटेंट के अंदर कॉलम डिस्क्रिप्शन है, तो मैं यहाँ पे फोर लगाऊंगा ये वाले हैशटैग, तो हेडिंग लेवल्स यहाँ पे चल रहे हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि ये सारी की सारी जो हमारे पास चीज़ें हैं अनटिल हियर, ये हमारे पास कॉलम्स की इंफॉर्मेशन है। और यूजुअली मैं क्या करता होता हूँ, मेरे पास एक्सटेंशंस हुई होती हैं, I can actually use different kind of thing. यहाँ से कर्नल साहब सेलेक्ट कर लेते हैं पहली बात तो, and then we can use this thing. यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा ये ऑल इन वन मार्कडाउन की मैंने एक्सटेंशन जो है वो यूज़ की है। मैं इसको क्लिक करता हूँ, ये ऑटोमेटिकली सभी को बुलेट पॉइंट्स लग चुके हैं, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ से कॉलम्स को ना कोटेशन मार्क्स दूंगा। इससे ये होगा कॉलम्स के नाम का कलर जो है वो मेरे पास डिफरेंट हो जाएगा और ये कोटेड, अ, हमारे पास जो है वो कलर होगा, ठीक है। अब यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल, डिफरेंट हमारे पास पैरामीटर्स हैं, राइट। इस पे आपने भी काम किया होगा, काफ़ी लोगों ने, जिन्होंने नहीं किया उनको मैं बता दूं that we are going to work on this thing. और इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल आज हम इस डेटा सेट पे काम करके थोड़ी इन्फॉर्मेशन जो है वो गेन करेंगे और इस पे कुछ हम आउटपुट लेके आएंगे, राइट जी। अब यहाँ पे अगर गौर करें, we are going to do some kind of this thing, okay. अब इसके बाद एक्नॉलेजमेंट जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। एक्नॉलेजमेंट को मैं डबल हेडिंग दूंगा, क्यों? यहाँ पे मेटा डेटा मैंने बता दिया, यहाँ पे बता दिया कंटेंट, बल्कि ट्रिपल हेडिंग दूंगा, यानी कि हेडिंग लेवल थ्री जैसे आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में देते हैं। और यहाँ पे क्रिएटर्स में हेडिंग लेवल फोर करूँगा। एंड then ये हमारे पास चार इंस्टीट्यूट्स हैं जिनकी हमने हेडिंग देनी है, मैं इनको भी बुलेट पॉइंट्स में डाल देता हूँ। फिर ये हमारे पास जनाब आगे क्रिएटर्स के बाद रेलिवेंट पेपर्स जिन लोगों ने इस पर काम किया है, और मैं इनको भी बुलेट पॉइंट्स में डाल देता हूँ, which is very important because we have to tell people कि कैसे ये लोगों ने इस पर काम किया हुआ है। ऑब्वियसली हमें वेब लिंक इसके प्रोवाइड करने पड़ेंगे, otherwise it it won't work. So हम यहाँ पे इसके वेब लिंक देंगे और we will see कि ये किस तरीके से काम करेगा। By the way web link अभी नहीं भी देते तो it's fine, people can search via name, और हमें ये वेब लिंक अभी देने की ज़रूरत यहाँ पे एज सच नहीं है। सो मैं यहाँ पे जनाब इसको one two three four citation request, अगर किसी ने साइटेशन देनी है तो वो ऐसे कह सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप इन इंस्टीट्यूट के बारे में इंफॉर्मेशन जो है वो दे सकते हैं। मैं इसको सिंपली बोल्ड कर देता हूँ और ये चार इंस्टीट्यूशंस हैं जिन्होंने इस पर काम किया है और रिसर्च में प्राइमरी डेटा इनका है, हम सेकेंडरी डेटा के तौर पे इस पर काम कर रहे हैं। एंड here you go, ये आपके पास कुछ इस तरीके से कॉन्टेक्स्ट आ जाएगा, आपके पास कुछ इस तरीके से डिफरेंट किस्म की वैल्यूज आ जाएंगी and then you can have a look कि आपके पास क्या सिनेरियो जो है वो यहाँ पे चल रहा है। अब यहाँ पे ये डबल डैशेज हैं, ठीक है, और आपको अभी पता चल जाएगा ये डबल डैशेस क्यों हैं और हमें किस तरीके से इनके साथ डील करना है। जैसा आप देख सकते हैं कि डेटा मेरे पास साथ में ही पड़ा हुआ है, बिल्कुल साथ में, और आप अगर देखें तो मेरे पास हर एक चीज़ का कलर आ रहा है। ये जो एक एक्सटेंशन मैंने यूज़ की है वो है रेनबो, रेनबो सी एस वी, ठीक है, सी एस वी रेनबो या रेनबो सी एस वी के नाम से ये वाली एक्सटेंशन है, जिससे क्या होता है हर एक कॉलम आपको सेपरेट कलर के अंदर नजर आता है। आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं and then it will be working fine. आप इन इंडेंट रेनबो भी कर सकते हैं, उससे क्या होता है जब आपकी आइडेंटेशन होती है, इंडेंटेशन होती है, तो आप उसके अंदर भी इसे यूज़ कर सकते हैं। So I can also install this one because it's it's easier for me to work on the things which shows different colour. और ज़ाहिर बात है ऐसी चीज़ें जो हैं वो आपको ज़्यादा हेल्पफुल भी साबित होती हैं। I know कि आज का प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है और ज़्यादातर हम गिटहब कोपायलट को भी यूज़ करेंगे इस प्रोजेक्ट के अंदर ताकि हमारी कोडिंग जो है वो फास्ट हो। और जिन लोगों के पास गिटहब कोपायलट नहीं है they can use Codeium, जो मैं बार बार बताता आया हूँ आपको, and that's why we are going to utilize the power of this things. Okay जी, यहाँ पे आ गया हमारे पास कंटेंट आ गया, कॉन्टेक्स्ट आ गया, और जो जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है मेटा डेटा के बारे में, each and everything is mentioned here. Now what we have to do.
We have to state our aims, aims and objectives, ठीक है। एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स को लिख आप लेते हैं, लेकिन आप ये तब करते हैं जब आपके पास एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस हो जाएगा। सो, मैं यहाँ पे लिखता हूँ we will fill this after doing some exploratory data analysis, यानी कि हम ईडीए करने के बाद इस पे काम करेंगे और डेटा विजुअलाइजेशन वगैरह के बाद। तो मैं डेटा विजुअलाइजेशन के अंदर ईडीए, तो मैं ज़्यादा, अब आप देखिएगा कि मिनिमाइज़ करके हम इन चीज़ों को लिखेंगे। अच्छा, एक बात याद रखें कि यहाँ पे जो भी काम हो रहा है इसके पीछे एक साइंस है, उस साइंस को हम डेटा साइंस बोलते हैं। और आपको आज मैं ज़्यादा बोलूँगा भी और ज़्यादा बताऊँगा भी चीज़ें जो आप एक प्रोजेक्ट में शुरू से लेकर एंड तक देखते हैं, राइट। तो मैं इसको सेकंड हेडिंग दूंगा क्योंकि फर्स्ट हेडिंग हमने टाइटल को देनी होती है, सेकंड हेडिंग जो होती है, सेकंड लेवल की हेडिंग, वो हमारे पास ऐसे आती है। अब जो एक चीज़ आपको समझने वाली है, ये आप देख रहे होंगे मेरे पास यहाँ पे आउटलाइन भी है, अगर आप गौर करें, और जहाँ पे मैं क्लिक करूँगा मैं वहाँ पे ही अपनी नोटबुक के अंदर जा सकता हूँ directly, I don't need to worry about anything, ठीक है। सो आप भी ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। और उसके लिए आपको क्या करना है, आपको बेसिकली एक एक्सटेंशन, सॉरी यहाँ पे क्लिक करना है, नॉट एन एक्सटेंशन, और आउटलाइन पे क्लिक कर देना है। ये थ्री डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आउटलाइन पे क्लिक कर देना। आप टाइमलाइन पे भी कर सकते हैं, timeline will show like this, और टाइमलाइन के अंदर भी डिफरेंट किस्म की चीज़ें आपको शो होंगी कि आपने कब एडिट किया, किस चीज़ को कहाँ पे गए, हिस्ट्री वगैरह यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। कंट्रोल जी और बाकी चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी। But I don't use timeline, I always use this outline. आप ओपन एडिटर्स भी कर सकते हैं, जिससे क्या होता है बेसिकली आपके पास एक डिफरेंट किस्म के एडिटर्स यहाँ पे ओपन हो जाते हैं, and then you can utilize कि आपके पास एक नोटबुक ओपन हुई है, दो या तीन हुई है। तो ये एडवांस लेवल के जो प्रोग्रामर्स हैं उन्हें इन चीज़ों का पता है, but if you don't know तो ये टाइमलाइन आपके लिए, आउटलाइन आपके लिए बहुत ज़रूरी है, which is a kind of content of your project. Okay जी, तो हमने ये डेटा यहाँ पे कर लिया, क्या कर लिया, स्टोर, आउटलाइन हमारे पास बन गई है। सबसे पहला काम, हम, हमने अब हर एक चीज़ को हेडिंग देनी है और थर्ड लेवल हेडिंग देनी है। लोड द, बल्कि सबसे पहले करना है जनाब इंपोर्ट लाइब्रेरीज, और हमने जो इंपोर्ट लाइब्रेरी करनी है साथ में लिखना है let's start the project by importing all the libraries, libraries we will need in this project, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि जब आप कोई चीज़ लिख रहे होते हैं तो आपको वो साथ-साथ हेडिंग भी देता है। अब मैं यहाँ पे python का सेल लेके आता हूँ, यहाँ पे मैं फिर से हेडिंग दूंगा कमेंट सेक्शन के अंदर, ताकि जब कोई लोग कोड कॉपी करें तो उन्हें समझ आ जाए। इंपोर्ट लाइब्रेरीज हम यहाँ पे लिखते हैं। अगर आप मेरे साथ-साथ कोडिंग कर रहे हैं ना तो आपको ज़्यादा फायदा होने वाला है। अगर आप साथ-साथ कोडिंग नहीं कर रहे तो हो सकता है आपको फ्यूचर में जाके प्रॉब्लम हो। सो इस वजह से मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप साथ-साथ कोडिंग करते जाएँ, ठीक है। मैं यहाँ पे अपनी कर्सर ऐप भी ओपन कर लेता हूँ ताकि आपको जो मैं कर रहा हूँ वो नज़र आता रहे, और ये ग्रीन कलर का कर्सर जो है वो ठीक है, राइट। मैं यहाँ पे लिखता हूँ जनाब import pandas as P D, Import numpy as np, import matplotlib, फिर आ गया सीबॉर्न। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे हमने सबसे पहला काम किया इंपोर्ट कर ली लाइब्रेरीज। अब एक बात याद रखिएगा, जब भी हमने कोई लाइब्रेरी इंपोर्ट करनी है we have to write that here, ठीक है। अब आपने ये पहले से लिख लेना है कि ये मैंने इंपोर्ट कर ली है लाइब्रेरीज, अब इसके अलावा मुझे क्या चाहिए, मुझे प्लॉटली भी चाहिए, ठीक है। From Plotly, from Plotly dot express import, और यहाँ पे नहीं, import Plotly dot express, import Plotly dot express as P X, ये भी हमें चाहिए। फिर हमें from S K learn pre processing standard scaler भी चाहिए, हमें मिन मैक्स स्केलर भी चाहिए, हमें और भी कोई स्केलर्स भी चाहिए होंगे, अदरवाइज लेबल इनकोडर भी हमें चाहिए होंगे। फॉर एग्जांपल ये लेबल इनकोडर हो गया हमारे पास। इसके अलावा हमें और क्या चीज़ें चाहिए, we can have a look after that, ठीक है। तो हमारे पास ये चीज़ें आ गई। फ्रॉम एस के लर्न, अगली चीज़ जो हमें चाहिए होगी ऑब्वियसली अगर कोई हमारे पास किसी भी किस्म की, अ, वैल्यूज़ को इंप्यूट करना है तो we will use simple imputer, या आपके पास के एन एन इम्प्यूटर आ जाएगा, या हमने इटरेटिव इम्प्यूटर को यूज़ करना है, ठीक है। सो हम क्या करेंगे, अ, इंपोर्ट इटरेटिव इम्प्यूटर, ठीक है। अब उसके लिए हमें पहले इनेबल करना पड़ेगा इटरेटिव इम्प्यूटर को, फिर इटरेटिव इम्प्यूटर को हम यहाँ पे ले आएंगे। तो हमने मिन मैक्स स्केलर यानी कि डेटा स्केलिंग का भी यहाँ पे काम कर लिया, ठीक है, और लेबल इनकोडिंग को भी हमने इंपोर्ट कर लिया। हमने अगर मिसिंग वैल्यूज को इंपोर्ट करना है वो भी, तो मैं अगर इनके साथ साथ इनकी इंफॉर्मेशन लिखता जाऊँ तो वो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। से फॉर एग्जांपल इंपोर्ट लाइब्रेरीज के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ one dot to handle the data, उसके लिए ये लाइब्रेरी चाहिए, to visualise the data set, ये हमें चाहिए दो तीन। इसके बाद for date to pre process the data, उसके लिए हमें ये चाहिए, ठीक है। अब ये हमारे पास स्केलिंग के लिए है ये तीन, और अगली वाली जो है हमारे पास, इसको मैं लिखता हूँ स्केलिंग, बल्कि नहीं आपको पता लग गया है बल्कि, ठीक है। ये standard scaler, min max scaler, label encoder, simple imputer, K N N imputer, and then we have experimental and iterative imputer, right जी। यहां तक आपको क्लियर हो गया। अब मुझे जितनी लाइब्रेरीज अभी तक चाहिए, I have wrote, um, wrote down, written नहीं रोट डाउन, चल जो भी है यार, मैंने यहाँ पे लिख दी है। यहाँ तक आपको क्लियर है, कोई इश्यू तो नहीं है यहाँ पे? अगर आपको सब कुछ यहाँ तक क्लियर है प्लीज़ let me know, ताकि आपको ये चीज़ें जो है साथ साथ मिलती जाएं। दूसरी बात, अगर किसी के पास ये पूरी प्रोजेक्ट की और बाकी चीज़ें नहीं हैं तो मैं यहाँ पे इसको अभी से कमिट कर देता हूँ। इसको मैं बोल देता हूँ प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट ज़ीरो के नाम से, और मैं इसको कमिट भी कर दिए। आप हमारी गिटहब की रेपोजिटरी पे जा सकते हैं, जो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पे जाके ये आपको मिल जाएगी। जो हमारे गिटहब की डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे आप जाके देखें तो आपको विद इन फ्यू सेकंड्स ये वाली सारी की सारी चीज़ें फेच हो जाएंगी। I know कि अभी मैंने कोई एडवांस लेवल पे आपको नहीं लेके गया, बट you can understand कि हमारा ये प्रॉपर Machine Learning का प्रोजेक्ट है, ठीक है जी, राइट। अच्छा, it will take some time, जारी बात है, and it's already I think fetch down. Yes, आप दोबारा जाके ऑनलाइन हमारी गिटहब की रेपोजिटरी के ऊपर से सारी की सारी चीज़ें जो हैं वो ले सकते हैं। अब हमने अगला काम क्या करना है, इटरेटिव इंप्यूटर हमारे पास आ गया। इटरेटिव इंप्यूटर के बाद हम Machine Learning के टास्क के लिए चीज़ें यहाँ पे लेके आएंगे। फ्रॉम एस के लर्न हम ट्रेन टेस्ट स्प्लिट लेके आएंगे, grid search CV and cross validation score, ठीक है। फिर हम कोई भी मॉडल अपने पास लेके आएंगे या हम, अ, सिंपली लॉजिस्टिक रिग्रेशन लेके आ सकते हैं या कोई भी। सो, मैं यहाँ पे लिखता हूँ for classification task, for classification task. Classification task के लिए आपको पता है कि आपको डिफरेंट किस्म के मैट्रिक्स चाहिए होते हैं। मैट्रिक्स हमने इंपोर्ट कर लिए और मैं मैट्रिक्स इंपोर्ट करता हूँ सिर्फ तीन किस्म के, बाकी जो हम बाद में देखेंगे because this project is not really on advance level. बिल्कुल बेसिक से इंटरमीडिएट पे जाएंगे, फिर आहिस्ता आहिस्ता हम एडवांस पे जाएंगे। सो अभी के लिए क्लासिफिकेशन टास्क के लिए फ्रॉम एस के लर्न डॉट, सबसे पहला काम हमने क्या करना है, लीनियर मॉडल से लॉजिस्टिक रिग्रेशन निकाली। फिर हमने अगला काम क्या करना है, के नियर नेबर क्लासीफायर निकाल लिए। फिर अगला काम हम करेंगे सपोर्ट वेक्टर क्लासीफायर का। फिर हम अगला काम करेंगे random forest, AdaBoost, gradient boost का, और हमारे पास ये तीन यहाँ पे आ गए। फिर इसके बाद एक्स जी बूस्ट से हम लेके आएंगे एक्स जी बूस्ट क्लासीफायर। इसके बाद हमारे पास ऑब्वियसली क्योंकि हमने रैंडम फॉरेस्ट लिया है तो मैं यहाँ पे from S K learn dot tree decision tree classifier लेके आऊंगा, एक्स्ट्रा ट्री क्लासीफायर नहीं हमें चाहिए। सो एक्स जी बूस्ट क्लासीफायर, तो एक दो तीन चार पाँच छः और हमारे पास सात आठ मॉडल हो गए। सो आप जितना बढ़ाते जाएं ये क्या, आप you can go there, but मैं यहाँ पे सिर्फ इतने ही रखूंगा, मैट्रिक्स यहाँ पे ले आते हैं। सो हमारे पास जितनी हमें लाइब्रेरी चाहिए थी मेरे माइंडसेट में मौजूद थी। हमारे पास जो स्टेप होते हैं प्री प्रोसेसिंग से लेके एट द एंड, वो मैंने सारे के सारे यहाँ पे लिख लिए और उन स्टेप्स की बेस पे मैंने चीज़ों को इंपोर्ट कर लिया। अगर हमारे पास यहाँ पे कोई इंपॉर्टेंट चीज़ होगी then I will actually import those libraries when we have something. तो मैं सबसे ऊपर आऊँगा अपनी नोटबुक में और यहाँ पे उस लाइब्रेरी को ऐड करके दोबारा से एंटर कर दूंगा। सो यहाँ तक आपको होपफुली क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से हमारे पास चीज़ें जो हैं वो काम करती हैं। मैं यहाँ पे इसको रन करता हूँ and if everything is working fine you will see this green tick, ठीक है, ग्रीन टिक यहाँ पे आपको एक मिल जाएगा। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से आपने चीज़ों को इंपोर्ट करना है और आपने स्ट्रेटजी भी देख ली होगी। सबसे पहले मैंने डेटा की इंफॉर्मेशन दी, डेटा के बाद मैंने ये सारी की सारी चीज़ें लिखी and now we will explore the data and read the meta data um, around that, uh, exploration. I know कि ये वाला टास्क जो आज हम कर रहे हैं this is very, uh, long task, और अगर आपको ये लगता है कि आप सुकून से बैठे रहेंगे और कोड मिल जाएगा and then you can actually understand, ऐसा नहीं होगा। कोड अगर मैं आपको बताऊं ना तो आप बेबहा कोड्स जो हैं ना डायरेक्टली, डायरेक्टली भी लेके आ सकते हैं। कहाँ से? I can show you now, just a minute. आप अगर यहाँ पे जाएं, ये आपके पास यूसीआई Heart Disease का डेटा है। कोड पे अगर आप जाएं तो ये सारे के सारे लोगों के कोड पड़े हुए हैं, ठीक है। ये सारे के सारे लोगों के कोड पड़े हैं, ये कुछ हम में से, अ, दोस्तों ने भी अपलोड किए हुए हैं, बट you can find कि यहाँ पे हमारे पास काफ़ी लोगों के कोड पड़े हुए हैं, ठीक है। सो आप यहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं, you don't need to work on that. और अगर किसी को गिटहब रेपोजिटरी का नहीं पता तो इस तरीके से आप लाइव हमारे देख रहे होंगे, लाइव देखते देखते या आपने इस वीडियो को देखते देखते ये आपके पास डिस्कॉर्ड का चैनल भी है, गिटहब की रेपोजिटरी भी है एट द एंड, और आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारी गिटहब की रेपोजिटरी पे जाएंगे, वहाँ पे प्रोजेक्ट्स के अंदर सारे के सारे codes and everything will be available for you guys, ठीक है। तो मैं इस वजह से आपको ये चीज़ें साथ साथ बता रहा हूँ। कुछ लोगों के क्वेश्चन इतने, अ, वो होते हैं कि अभी वो आते ही हैं और फ़ौरन कहते हैं कि हमें तो समझ नहीं आ रही, तो भाई शुरू से देखें ना, एंड से क्यों देख रहे हैं। ओके जी, मैंने लाइब्रेरीज कर ली हैं import. Now we are going to analyse the data set in a way कि हमें पता चले कि डेटा सेट हमारे पास किस तरीके से काम करेगा, इवैल्यूएशन मैट्रिक्स क्या होंगे और हमारा डेटा किस तरीके से हमारे पास जो है वो चीज़ों को लेके आ रहा है। उससे भी पहले आपको जो चीज़ें करनी हैं वो ये हैं कि आपको पता होना चाहिए कि हमारे पास जो एक लाइब्रेरी होती है ना, वो हर, हर एक प्रोग्रामर बड़ी इनहमाक के साथ उस लाइब्रेरी को इंपोर्ट करता है और उसको बोलते हैं कि आप import ignore warnings, ignore warnings, कि आपके पास अगर कोई वार्निंग्स आती हैं डेप्रिकेटेड की या कोई भी, आप उनको इग्नोर करें। तो आपने इसको ज़रूर रन करना है ताकि आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो किसी के साथ शेयर ना हो, because I am doing this live, that's why I am uploading this, ठीक है। अब हमने क्या करना है, अगला काम हमारे पास क्या हो गया, हमने यहाँ पे इंपोर्ट लाइब्रेरीज कर ली थ्री हैशटैग के साथ। अगला काम हम क्या करेंगे, इंपोर्ट डेटा, बल्कि इसके लिए लफ्ज यूज होगा लोड द डेटा सेट, ठीक है। अब इसके मैं दो तरीके आपको बताऊंगा, ठीक है, और यहाँ पे हम फिर बाद में लिखेंगे जो भी हमने लिखना है। मैं अभी आपको लोड करने का बताता हूँ। सबसे पहला तरीका क्या है, way one, import the data set, बल्कि load the data from CSV file placed locally in our PC.
ठीक है। पहला तरीकाकार ये होता है कि आप अपनी फाइल को लोड करें अपने पीसी के थ्रू, ठीक है। मैं यहाँ से थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको नजर आए। और अब हमने क्या करना है, हम इसको डेटा फ्रेम बोलेंगे equal to P D dot read, P D dot read C S V, ये हमने कर लिया। इसके अंदर अब हमने क्या करना है, अब हमें पता है कि हमारा डेटा जो है यहीं पे पड़ा हुआ है, ठीक है, यानी कि उसी फोल्डर के अंदर डेटा है जहाँ पे हमारे पास हम नोटबुक बना रहे हैं। तो मैं यहाँ पे हार्ट डिजीज जो U heart disease underscore U C I C S V लिखूंगा तो ये मेरे पास डेटा आ जाएगा और इस डेटा को लोड हम इस तरीके से कर सकते हैं। सेकंड तरीकाकार क्या है, second way is very easy. अगर आपके पास कोई ऑनलाइन सेम डेटा सेट पड़ा हो, जैसे हमारे पास you C I heart disease का डेटा है, आप क्या कर सकते हैं, कॉपी करें लिंक को। लेट मी सी अगर उसका लिंक जो है हमें एक डेटा सेट प्रोवाइड करता है या नहीं। मैं यहाँ पे उस लिंक को कॉपी कर रहा हूँ जो मैंने डेटा सेट का दिया है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ D F is equal to P D dot read C S V और इसके अंदर उसका पाथ दे देते हैं। And we have to see कि अगर ये काम करता है। आई एम होपफुल कि ये काम करेगा, अगर नहीं करेगा then we have to find another way. ये हम ऑनलाइन डेटा सेट के लिए यूज़ करते हैं and it didn't work. Reason क्या है, टोकनाइजिंग द डेटा। अच्छा, ये प्रॉब्लम आ रही है। So the thing is it's it didn't work, but let me see कि क्या हमारे पास कोई और तरीकाकार इसका हो सकता है या नहीं। Version 6, 3 years ago, 3 years ago, no, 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 didn't. Okay, ठीक हो गया। Now I can understand. तो हम इसको CSV के साथ रीड नहीं कर सकते बिकॉज ये CSV की फाइल जो है ऑनलाइन आपकी गिटहब पे नहीं पड़ी। सो हम इसी तरीके को यूज़ करेंगे और अपना डेटा जो है वो लोड करेंगे, ठीक है। सो मैं यहाँ पे इसको लोड करता हूँ। लोड करने के बाद I will have a look, print first 5 rows जिसको डी एफ हेड बोलते हैं, और ये मैं यहाँ पे इसको प्रिंट इस वजह से करूँगा रन करने के लिए ताकि मुझे नज़र आए कि मेरा डेटा सेट कैसा दिख रहा है। अभी के लिए मैं इसको थोड़ा सा ऐसे बंद कर लेता हूँ ताकि आपको पूरी स्क्रीन नज़र आए। Now you can have a look. आपके पास पहले है आईडी, ठीक है, 1 2 3 4 so on and so forth. फिर आपके पास है एज, फिर आपके पास मेल एंड फीमेल सेक्स है, डेटा सेट कहाँ से आया है क्योंकि ये 3-4 जगहों से मिलके बना है, ठीक है, सीपी है, फिर टी रेस्ट बीपीएस है, कोलेस्ट्रॉल है, एफबीएस है, रेस्ट ईसीजी है, T H A L C H है, एक्स गैंग है, ओल्ड पीक है, स्लोप है, सी ए है, थाल है एंड नम है। अब आपको नहीं पता कि ये कौन-कौन सी चीज़ें हैं, इसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलेगी। आईडी का मतलब है कि unique ID for each patient.
एज का मतलब है age of the patient in the years, तो इसका मतलब है आईडी जो है यहाँ पे हमारे पास यूनिक आईडी है, एज जो है वो नम, हमारे पास ईयर्स है। अब आईडी यहाँ पे क्यों दी है? ताकि हमारा डेटा एनोनिमस रहे, ताकि हम इस डेटा को नाम के साथ लिंक ना कर सकें और किसी बंदे के घर ना पहुंच जाएं कि भाई तेरा तो डेटा हमारे पास मौजूद है। इस वजह से एनोनिमाइज करके डेटा आपको मिलता है। That is why you are looking into this data set as an ID, ठीक है। अब यहाँ पे आपको आईडी मिल गई है, ठीक है। आईडी यहाँ पे है, एज ईयर्स के अंदर है, फिर सेक्स मेल फीमेल है, डेटा सेट। अब देखते हैं क्या क्या हमारे पास और चीज़ें मौजूद हैं। मैं स्क्रॉल अप करता हूँ, यहाँ पे लेके आता हूँ। आपके पास आपको पता है कि यहाँ पे प्लेस ऑफ स्टडी है, ठीक है, ओरिजिन यानी कि प्लेस ऑफ स्टडी, कहाँ से ये डेटा सेट आपके पास आया है। सेक्स मेल फीमेल है, सीपी है आपके पास। अब आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे मेरे पास जो डेटा सेट है वो डिफरेंट है और जो आप, आपके पास डेटा सेट है वो that might be different. लेकिन अगर आप गौर करें तो ID, age, sex, data set, CP, stress BP, cholesterol, FBS, rest और ये सारी की सारी चीज़ें आप इस तरीके से देख पा रहे हैं। और अगर मैं यहाँ पे इनको देखूं तो मेरे पास most of the column same ही है, ठीक है। अब एक चीज़ आपने माइंड में रखनी है कि सेम डेटा सेट आपको डिफरेंट तरीकों से भी मिलते हैं ऑनलाइन, ठीक है। अब इसका तरीकाकार मैं कैसे आपको दिखाता हूँ, just a minute. UCI heart disease data, heart UCI heart disease data, ये आपके सामने मैं स्क्रीन को ले आया हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ दोबारा से UCI heart disease data set और साथ में मैं कैगल को इंटर करता हूँ। ये मेरे पास जनाब पहला कैगल का डेटा आ गया, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ये दूसरा है मेरे पास और ये मैं इस पर भी लेके क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे आपके पास डिफरेंट किस्म के डेटा सेट आएंगे, ठीक है। यहाँ पे अगर गौर करें तो ये मेरे पास जनाब इन साहिब ने अपलोड किया हुआ है, सेकंड आपके पास ये वाला प्रियंका ने अपलोड किया हुआ है, थर्ड वन आपके पास है डेविड लैप ने जो अपलोड किया हुआ है, ठीक है। डेटा कार्ड यहाँ पे मौजूद है and then you can have a look कि आपके पास डेटा जो है वो डिफरेंट किस्म का मौजूद होगा और इसी वजह से आपके पास डिफरेंट जो है डेटा सेट की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो आपके पास आती हैं। अ, हमारे जो कई स्टूडेंट हैं जिन्होंने मुझे ये नोटबुक जो है वो सेंड भी की हैं, अगर आप गौर करें तो यहाँ पे हमारे पास डेटा सेट जो है ये वाला रेडवान करीम सोनी इन्होंने अपलोड किया हुआ है, तो हम इन्हीं को यूज़ करके आगे लेके चलेंगे। ऑब्वियसली जो मेरे पास डेटा सेट है that is little bit different, but मैं कोशिश करता हूँ कि आपके पास सेम डेटा सेट लेके आऊँ। So I will download it again और इसको मैं ओपन करने के बाद यहाँ पे उस डेटा के सेट के साथ रिप्लेस करूँगा जो मेरे पास ऑलरेडी मौजूद है, ताकि हम सभी का जो काम है वो सेम रहे। मैं इसको रिप्लेस कर देता हूँ। Yes, now it's replaced, it has been replaced.
रिप्लेस हो गया वो डेटा। अब मैं दोबारा से इस पूरी नोटबुक को रन करता हूँ ऊपर वाले को। अब आप देखिएगा जैसे मैं इसको रन करूँगा ना, आपके पास ये वाला डेटा सेट मौजूद है। ओके लेट्स सी, यहाँ पे डाउनलोड एंड आर्काइव। मैं सिर्फ इंश्योर करना चाह रहा हूँ कि ये डेटा सेट जो मेरे पास है ये सेम ही है, कोई डिफरेंट नहीं हो आपके पास। UCI, now it seems good. मैं सारी की सारी चीज़ों को दोबारा से रन करूँगा, रन ऑल, ये मेरे पास डेटा सेट आ गया। ओके जी, ये सिर्फ इस चीज़ को कंफर्म करने के लिए यहाँ पे जो आपके पास इंफॉर्मेशन आ रही है उसका मतलब क्या है, ठीक है। सो आपको भी पता है कि आपके पास अब एज आ गया, सेक्स का आपको पता है, मेल या फीमेल, डेटा सेट के अंदर आपके पास क्लीवलैंड है और, और भी आपके पास सिटीज़ होंगे। अब देखिए ID, age, sex, data set. Age का हमें पता है कि आपके पास एज का कॉलम है, सेक्स का भी आपको पता है मेल फीमेल है, डेटा सेट का भी पता है। अब पहला काम मैं क्या करता हूँ, हर एक कॉलम की बेस पे चेक करूंगा कि मेरे पास कितनी यूनिक वैल्यूज़ हैं। सो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इसको मैं लिख देता हूँ जनाब ट्रिपल डबल से एक्सप्लोरेटरी डेटा एनालिसिस, ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ, इसको बोल देते हैं ईडीए, और यहाँ पे मैं थ्री हेडिंग्स डालूंगा। यहाँ पे मैं लिखूंगा explore each columns, each column. हम हर एक कॉलम को एक्सप्लोर करेंगे और उसको देखेंगे। सबसे पहला काम जो भी हमने करना है, डी एफ डॉट हेड हमने कर लिया। अब मैं क्या करूंगा, डी एफ डॉट इन्फो करेंगे। इन्फो से क्या होगा, आपको डेटा की टाइप मिल जाएगी। सो यहाँ पे मैं लिखता हूँ exploring the data type of each column, ठीक है, ये हमने लिखी। इसको हम यहाँ पे एंटर करते हैं। आप चेक करें आपके पास integer, integer, object, object, float, float, object, object, float, object, float, object, float और ये सारी चीज़ें आएंगी। पहली चीज़ तो ये। सेकंड, 920 एंट्रीज हैं और 919 आपके पास 0 से लेके 919 इंडेक्स हैं, 16 कॉलम है, ठीक है। तो आपके पास जो डेटा इंफॉर्मेशन आ गई है, इसके बाद आपने क्या करना है, अगला काम करना होता है डेटा की शेप चेक करना। Data shape, checking the data shape, data shape, data shape के लिए आप क्या करते हैं, डी एफ डॉट शेप। तो आपके पास 920 बाई 16 का आपके पास एक डेटा सेट जो है वो मौजूद है। अब आपको भी पता है कि ये डेटा सेट आपके पास आ गया डी एफ डॉट शेप का भी, इन्फो का भी। अब हमने क्या करना है, एज के कॉलम को देखना है कि क्या है, क्योंकि आईडी तो सभी की यूनिक है, ये तो 1 से लेके 919 तक होगी। एज के कॉलम को हमने देखना है और एज के कॉलम को देखने के लिए हम क्या करेंगे, अगर आप आईडी को भी देखना चाहें, आईडी कॉलम को अगर हम देखें तो मैं बड़ा रॉ सा काम कर रहा हूँ। डीएफ के अंदर आईडी को लगा के डॉट हम यहाँ पे रेंज लिख देते हैं, बल्कि रेंज के बजाय मैं यहाँ पे डी एफ डॉट मिनिमम लिख देता हूँ। हम इसका मिनिमम देखते हैं और मैक्सिमम देखते हैं, तो हमारे पास एक से लेके 920 तक है, ठीक है। तो टोटल हमारे पास कितनी रोज है वो सारी की सारी आईडीज आपके पास मौजूद हैं, राइट जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया क्योंकि 920 एंट्रीज हैं, इस वजह से हमारे पास ये आईडी का यूनिक वैल्यू आ गई। अब हम अगला कॉलम देखेंगे, एज कॉलम। एज के कॉलम को एक्सप्लोर करने के लिए सबसे पहले तो हम उसकी मिन मैक्स देखते हैं कि हमारे पास एज का कॉलम क्या कहता है। 28 और 77 बोल रहा है, ठीक है। 28 मिनिमम है, 77 सबसे ज़्यादा है। अब यहीं पे आपको एक आउटपुट मिली है। आउटपुट क्या कहती है, मैं यहाँ पे आउटपुट लिखता हूँ, जो भी मेरे माइंड में आता है मैं वो सारे के सारा यहाँ पे लिखता जाऊँगा ताकि मेरे माइंड में रहे जो भी मैं काम कर रहा हूँ। आउटपुट्स, मैं यहाँ पे एक आउटपुट को कॉलम बनाता हूँ, one dot the minimum age to have a heart disease starts from 28 years, ठीक है, ओल्ड। ये एक आउटपुट आपको मिल रही है, रॉ है जैसी भी है, you have to write it down. अब मैंने ये मिनिमम लिखी है, मैक्सिमम हमारे पास 27 है, इसका मतलब इस डेटा सेट में 28 ईयर से लेके 77 तक जा रहा है काम, ठीक है। अब अगला काम हमने क्या करना है, एज के फौरन साथ ही हमारे पास मेल फीमेल है। अब हमने एज के कॉलम को मेल फीमेल के ऊपर डिवाइड करना है, but before that we have to check कि एज के कॉलम में क्या है। अब आउटपुट से ऊपर मैंने सारे के सारा काम करना है and then I will be looking into the data. तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, draw a histogram to see the distribution of age column. तो मैं इसको S N S dot hist plot ये वाला बनाता हूँ एज का, के डी ई ट्रू कर देता हूँ एंड here you go. आप देख सकते हैं कि हमारे पास डेटा जो है वो इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है। सबसे ज़्यादा जो हमारे पास वैल्यू है वो इस चीज़ की आ रही है, और हम इसको मीन के थ्रू भी निकाल सकते हैं, मीडियन के थ्रू भी और मॉड के थ्रू भी। लेकिन यहाँ पे जो हमारे पास वैल्यू आई है वी कैन से कि 50 साल से लेके हमारे पास 60 साल तक, यहाँ से लेके यहाँ तक ज़्यादा केसेस हैं Heart Disease के, यानी कि ओल्ड एज में आते हैं, स्टार्ट में बहुत कम लोगों के आते हैं। तो हम ये भी लिख सकते हैं, लेकिन उससे भी पहले हम क्या करेंगे, मैं यहाँ पे plot the mean, median, mean, median, median and mode of the age column, तो हम उसको भी प्लॉट कर सकते हैं, और बल्कि इसको मैं प्लॉट करूंगा यूजिंग एस एन एस। ये जनाब हमारे पास तीन लाइनें लगी हैं मीन, मीडियन, मॉड की, और अगर आप गौर करें हमारे पास ग्रीन, रेड एंड येलो, तो हमारे पास ग्रीन, बल्कि ग्रीन, रेड एंड येलो की बजाय मैं ब्लू, ग्रीन, आर जी बी कर लेता हूँ, आर जी बी, ठीक है, ब्लू, ताकि हमें नजर आए। सो यू कैन सी कि आपका मीन, मीडियन, मॉड यहाँ पे है, यानी कि सेंटर, बिल्कुल सेंटर। अब आपको नहीं पता कि वो कौन-कौन सी चीजें हैं, so we can also print, print the value value of mean comma median and mod of age column. तो हम प्रिंट लिखेंगे मीन मीडियन एंड मॉड, ये मैंने लिख लिया। अब यहाँ पे आप चेक करें कि आपके पास 53 मीन है, मीडियन 54 है एंड 54 ही आपके पास मॉड है, यानी कि ज़्यादातर ऐसे लोग हैं जो 54 की एज के अंदर उन्हें प्रॉब्लम होती है। अगर हम सेकंड मॉड देखें तो हम उसको भी प्रिंट कर सकते हैं, which we can do like this, और वो नहीं आ रहा, हमारे पास एक ही मॉड आ रहा है, तो इसका मतलब एक ही मॉड है विच इज़ 54। अब आप यहाँ पे देखें, हमें अंदाज़ा हो गया कि ये तीन वैल्यूज़ हैं, यानी कि मीडियन और मीन किसी से दूर नहीं है और मॉड भी दूर नहीं है। इसका मतलब मीन मीडियन मॉड जब सेंटर में है, that that's how we can say कि ये नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा है। But we are not going into the details of statistics for now. अगर आप चाहें तो आप चेक भी कर सकते हैं, लेकिन उससे भी पहले हम यहाँ पे लिखेंगे most of the people get heart diseases as the heart diseases at the age of 53 to 54 years। ठीक है, ये मेरे पास एक इंफॉर्मेशन आ गई, क्योंकि जो मीन है, मीडियन है, मॉड है, ये मोस्ट ऑफ द पीपल यानी कि एवरेज पे हमें जो चीज़ें जो हैं पता लगती हैं। यहाँ तक आपको क्लियर होगी जी बात कि हम किस तरीके से चीज़ों को आगे लेके चल रहे हैं। जस्ट अ मिनट, सॉरी मैं स्क्रीन को नहीं देख पाया। I will just do it again, just give me one second. यहाँ से स्क्रीन को क्या मसला हुआ है, लेट मी सी।